नमस्कार, आप देख रहे हैं City Tehelka और मैं आपके साथ संदीप शर्मा और लाइव और सीधी तस्वीरें फिर से आपको बड़ी खबर के साथ, जो हरियाणा की बड़ी खबर है, लगातार सोशल मीडिया पर सभी चैनल्स पर सोनाली फौगाट जो है मर्डर मिस्ट्री बनी हुई है और उसमें नया जो मामला आया है, नया खुलासा और एक नई update आई है जो आपको जो है ये सुना रहे हैं हम। एक पत्र, एक चिट्ठी जो है, शिकायत चिट्ठी गोवा पुलिस को दी गई है सोनाली फौगाट के भाई के द्वारा और ये वही चिट्ठी तमाम सोशल मीडिया जो है सभी ग्रुपों के अंदर, व्हाट्सएप के अंदर ये चिट्ठी जो है तेज वायरल हो रही है तेजी से और जिसमें बड़ा खुलासा जो है बड़ी शिकायत में बताया गया है सोनाली फौगाट के भाई के द्वारा कि जो आरोपी है, जो पीए सोनाली फौगाट का सुधीर, जी हाँ सुधीर सांगवान लगातार जो है घरवाले सोनाली फौगाट के उस पर शक जाहिर कर रहे थे और उनकी तरफ से कहा जा रहा था कि हमें कुछ शक है, शंका है और उसी के चलते रेप की, जी हाँ जो सोनाली फौगाट के भाई हैं रिंकू ढाका, उनकी तरफ से गोवा पुलिस को दी शिकायत में बताया गया कि जो पीए है सोनाली फौगाट का वो लगातार तीन साल से उनकी बहन के साथ रेप कर रहा था। जी हाँ 2018 का मामला जो बताया जा रहा कि हिसार का जो संत नगर है, वहां पर हिसार के संत नगर में 2018 में उनके घर पर उसने सोनाली फौगाट को नशीला पदार्थ खाने के अंदर कुछ डाला, वो बेहोश हो गई। उसके बाद में उसके साथ रेप किया गया और फिर उसने उसकी वीडियो बनाई, अश्लील वीडियो, और उसी जो अश्लील वीडियो के आधार पर वो लगातार उसके साथ रेप करता आ रहा था। और इस मामले में ये भी बताया जा रहा कि वो उस वीडियो के जरिए उसको ब्लैकमेल कर रहा था, उसके राजनीतिक करियर को खत्म करने की बात कर रहा था, उसके फिल्मी करियर को खत्म करने की बात के चलते उस पर हर रात जो है बताया जा रहा है कि दबाव बनाता था और ये कहता था कि भाई तुम्हारा करियर जो है वो खत्म हो जाएगा। तो ये बड़ी शिकायत और बड़े आरोप जो रिंकू ढाका है सोनाली फौगाट के भाई, उनके द्वारा लगाए गए हैं। और उन्होंने कहा कि चोरी भी जो घर पे हुई थी वो आ, सुधीर जो सांगवान है उनके द्वारा की गई थी। और सोनाली फौगाट जो पहले तस्वीर आ रही थी कि हार्ट अटैक से मौत हुई, लेकिन उस पर भी शंका जाहिर की और उसमें कहा गया कि चोट के निशान उस पर देखे गए। फिर सुधीर जो आ, सुधीर सांगवान है उसने कहा था कि शूटिंग के लिए वो गोवा गई थी, लेकिन उन्होंने चेक किया, उन्होंने बताया कि कोई ऐसी शूटिंग नहीं थी। उनकी बहन चंडीगढ़ में जाना चाहती थी, चंडीगढ़ में रहना चाहती थी, जबरदस्ती उसको सुधीर जो सांगवान है वो लेकर के गोवा पहुंचता है। तो शायद उनको ये है कि साजिश के तहत उनकी बहन की सुधीर सांगवान जो पीए है उसने हत्या की है या कुछ क्या मामला है, तमाम पहलुओं पर पुलिस के द्वारा जांच जो है वो शुरू कर दी गई है। सभी एंगल्स पे जांच की जा रही है। और यह भी बताया गया कि जैसा कि कुछ देर पहले मैंने लाइव में बताया था कि जो सोनाली फौगाट है उसके जेठ के द्वारा यह बताया गया था कि वो लगातार जो है सुधीर जो सांगवान है वो क्योंकि परिजन जो है उसके फोन आ गया था और जब भी घर वाले फोन करते थे तो वो उनको मना कर देता था कि मैडम चंडीगढ़ में है या दिल्ली में है। तो उसने ये बताया गया कि रिंकू ने ढाका ने बताया कि पूरी तरह से उसने कंट्रोल कर रखा था सोनाली फौगाट को और वो उसके बस में थी, उसके कहने पे चलती थी। विधानसभा को जो है जहां पर भी वो तैयारी कर रही थी आदमपुर से, उसकी कॉन्स्टिट्यूएंसी में जो भी लोग मिलते थे, जो भी कार्यक्रम करने तय होते थे, वो सब के सब सुधीर सांगवान तय करता था कि उसको किससे मिलना, सोनाली फौगाट को किससे नहीं मिलना है, किनके कार्यक्रम में उसको पहुंचना है। तो तमाम पहलुओं पर पुलिस के द्वारा जांच की जा रही है। बड़ा खुलासा कि सोनाली फौगाट के भाई ने गोवा पुलिस को दी शिकायत में बताया है कि उसकी बहन के साथ लगातार पीए जो है सुधीर सांगवान वो रेप कर रहा था, चोरी की वारदात को अंजाम दिया। और जैसा कि पहले ही परिवार ने बताया था कि माथे पर जो है निशान मिले हैं और उस पे उसी वक्त उन्होंने शक जाहिर किया था कि जब उसकी मौत की खबर सोनाली फौगाट की मौत की खबर उन्होंने परिजनों को दी, उसके बाद में उसका नंबर बंधाया, सोनाली फौगाट का नंबर बंधाया। तो तमाम पहलुओं पर जो है अलग अलग सबके सब घर वाले हैं। घर वाले से जब उसकी माँ की बात हुई तो माँ को उसने बताया था कि उसके खाने में कुछ उन्हें शक है कि कुछ मिला दिया गया है, घबराहट हो रही थी। तो उसी वजह से हो सकता है कि भी जो साजिश के तहत पीए के द्वारा इस कार्य को, इस काम को अंजाम दिया गया है। सभी संगठन, राजनीतिक पार्टियां, जो विपक्षी पार्टियां हैं, उनके द्वारा भी ये कहा जा रहा है कि सरकार बीजेपी की है और बीजेपी की नेत्री है, तो इस मामले में पूरी तरह से निष्पक्ष जांच होनी चाहिए, गोवा पुलिस को तफ्तीश करनी चाहिए और दूध का दूध पानी का पानी। अगर आरोपी ने इस जो पीए के द्वारा, हालांकि पीए को हिरासत में ले लिया गया है गोवा पुलिस के द्वारा, इसी मांग पर घर वाले अड़े थे कि जब तक उसको हिरासत में नहीं लिया जाता तब तक हम पोस्टमार्टम नहीं करवाएंगे, साइन नहीं करवाएंगे पोस्टमार्टम के लिए सहमति के। तो हिरासत में लेने के बाद पोस्टमार्टम जो है उसका सोनाली फौगाट का वो किया जा रहा है। फिर से अपील रहेगी कि इस वीडियो को, इन तस्वीरों को शेयर करते रहें और जो भी तमाम अपडेट्स आती रहेंगी हम आपको उसी बीच में, बीच बीच में जानकारी देते रहेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया, नमस्कार।